आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is study the given information carefully and answer the following question. There was a football tournament, ठीक है, football tournament है ऑफ थ्री teams, तीन teams का ए बी एंड सी का, in which each team played two matches, ठीक है। तो एक टीम कितने मैच प्ले कर रही है, दो, ठीक है। तो ये, ये हमारा स्कोर पैटर्न है, दो पॉइंट मिलेंगे अगर दूसरी टीम के अपोजिट में पॉइंट कर रही है, अगर आउटसाइड एरिया से कर रही है तो तीन पॉइंट, अगर कोई टीम एक पॉइंट एक गोल ले रही है तो दूसरी टीम का उसमें से माइनस वन पॉइंट होगा, ठीक है। अब यहाँ पे तीन मैच हुए हैं, ए बी, ए सी और बी सी, ठीक है। वो तीनों मैच देख लेते हैं। A B, A B match देख लेते हैं, इसमें, इसमें बी विनर है and total point scored by B in this match is four. तो बी के कितने पॉइंट है, चार पॉइंट है, ठीक है। और ए के कितने गोल हैं, दो गोल हैं, ठीक है। किसी भी खिलाड़ी ने बाहर से गोल नहीं किया तो इसका मतलब बी ने कितने पॉइंट करे, गोल करे होंगे, तीन गोल करे होंगे, क्योंकि ए के दो गोल भी तो माइनस करने हैं, तो बी के गोल हो जाएंगे हमारे तीन, ठीक है। और यहाँ पे ए के गोल कितने हैं, दो, दो दूनी चार, और बी के कितने गोल हैं, तीन, तो चार में से तीन माइनस कर देंगे तो इसके पॉइंट आ जाएंगे एक पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे ए सी का मैच हुआ है, ए सी का मैच का मैच हुआ है और सी ने कितना स्कोर किया है, सी ने कितना स्कोर किया है यहाँ पे, सी स्कोर ज़ीरो पॉइंट, ठीक है। और यहाँ पे ए ने कितना स्कोर किया है, ए ने स्कोर किया है चार पॉइंट, ठीक है। और ए किसके खिलाड़ी ने, ए किसके खिलाड़ी ने बाहर से गोल किया, तो इसको मतलब तीन पॉइंट तो एक बार में मिल गए, और इसके एक गोल और किया होगा इसने, तीन और दो पाँच, और सी का एक गोल होगा, तभी इसमें से एक माइनस करेंगे तो चार पॉइंट आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ए के गोल कितने आ गए, ए के गोल आ गए हमारे दो गोल, ठीक है। और सी के गोल कितने, एक गोल, और ए ने कितने गोल करे, दो गोल, तो एक गोल का कितना पॉइंट है, दो, दो माइनस दो इज जीरो पॉइंट, ठीक है। तो ये यहाँ से सेटिस्फाई हो गया। अब तीसरा होता है बी सी का, ठीक है। अब बी के कितने पॉइंट है, बी के हैं हमारे छः पॉइंट, ठीक है। और बी के खिलाड़ी ने बाहर से गोल किया है और सी के किसी खिलाड़ी ने गोल नहीं किया, पर एक गोल फालतू है बी से सी का, ठीक है। तो यहाँ पे, यहाँ पे इसके एक खिलाड़ी ने तीन पॉइंट तो एक बार में ले ली, प्लस तीन पॉइंट कैसे आएंगे, तीन पॉइंट ऐसे आएंगे कि सी का एक गोल फालतू हो जाए बी से, तो यहाँ पे हमने इसने पांच गोल और करे होंगे, तो दो मल्टीप्लाई पाँच दस और तीन तेरह, तो ये कितने हो जाएंगे।
ये कितने गोल हो जाएंगे सी के, अगर हम यहाँ पे पाँच एज्यूम करते हैं तो पाँच और एक, पाँच और एक छः और एक सात, ठीक है, सात गोल हो जाएंगे माइनस सात, तो ये कितना आएगा दस तीन तेरह, तेरह में सात गए छः, यानी कि छः पॉइंट है, यानी कि ये सेटिस्फाई कर रहा है। तो इसके बी के कितने गोल हो गए हमारे, छः गोल, ठीक है, छः गोल हो गए। और सी के गोल कितने हो गए हमारे, सात गोल, तो इसके पॉइंट कितने हो जाएंगे, सात दूनी चौदह माइनस छः, दैट इज एट पॉइंट, ठीक है। अब क्वेश्चन में क्या गिवन है, what is the maximum possible sum of total number of goals scored by those player of all the three teams who scored more than one goal in a tournament, ठीक है। और क्या गिवन है इसमें, इसमें गिवन है only three players from each team score the goal, खाली तीन ही प्लेयर हैं एक टीम में से जो स्कोर कर रहे हैं गोल को। तो ए के टोटल गोल कितने हैं हमारे पास, ए के टोटल गोल्स हैं हमारे पास दो गोल तो ये रहे और दो गोल ये रहे, चार गोल, चार गोल, ठीक है। चार गोल को हम कैसे मैक्सिमम डिवाइड करें, यानी कि तीन खिलाड़ी ने गोल करें, ठीक है, इन दोनों ने कर दिया होगा एक एक, तो मैक्सिमम कितना कर सकते हैं कि इस खिलाड़ी ने मैक्सिमम कितने गोल करेंगे इनमें से दो, ठीक है। ऐसे ही बी का निकालेंगे, बी के टोटल गोल कितने हैं, बी के टोटल गोल हैं हमारे तीन यहाँ पे हैं और यहाँ पे कितने गोल हैं, छः यहाँ पे हैं, ठीक है, छः और तीन नौ गोल, ठीक है, नौ गोल हैं, ठीक है। तो इस खिलाड़ी ने पहले वाले ने मैक्सिमम करेंगे, ये दोनों एक एक करके बैठ गए होंगे, तो इसके कितने गोल हो गए यहाँ पे सात और यहाँ पे कितने हो गए दो, ठीक है। अब सी के टोटल गोल देख लेते हैं, सी के टोटल गोल कितने, सात तो ये रहे और एक ये रहा, आठ गोल, ठीक है, आठ गोल, तो एक एक इन दोनों ने करेंगे मैक्सिमम और छः किसने करेंगे, एक एक इन दोनों ने करेंगे और बचे कितने हमारे, छः इसने करेंगे। तो टोटल गोल कितने हो गए हमारे जो कि इस खिलाड़ी ने करें, ये मैक्सिमम वाला है, ये मैक्सिमम गोल कर रहा है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे हो गए दो, सात और दो नौ, नौ और छः पंद्रह, तो टोटल गोल एक खिलाड़ी ने पंद्रह गोल कर सकता है मैक्सिमम, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, ठीक है। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।